अब जो में पास जो कोश्चन है जो नेक्स्ट जो कोश्चन है तो अब जो भुम उमों कोश्चन करें वह कुण सी टाइप मारे पास नजला करक्या है जीरो ग्षयक डूफर। जिसे एक्स प्रोचिजज टु इन्फिनिटिब। 1 प्लस A by X raised to the power X सेगंड क्वेशन के आमरे पस limit X approaches to 0 sin X by X raised to the power 1 by X तो जो फर्स्ट क्वेशन मानलो फर्स्ट को पहले अगर सोल करें तो limit X approaches to infinity 1 प्लस A by X raised to the power 1 by X तो सबसे पहले आपने कुण्सी ये इस form का बनेगा बनेगा ये पता करने के लिए आपने इसमें limit substitute करनी तो 1 X A कोई finite number है तो A by क्या होगा infinity तो क्या बनेगा 0 तो 1 प्लस 0 1 और यहाँ पर 1 over क्या करोगे ये मारे पास 1 over infinity 0 तो क्या बनेगा ये मारे पास 1 raised to power तो ये क्या होगा ये मारे पास 1 by X नहीं तो क्या होगा ये मारे पास X क्या है तो ये 1 और ये क्या रहाखो X के जगा पर 1 plus 0 1 तो X ए इन infinity रहाखो तो क्या बनेगा मारे पास 1 raised to power infinity form मारे पास ये बनगी तो 1 raised to power infinity form बनी तो सबसे पहले आपने क्या करना है जो भी हमारे पास ये function क्या रहाट करोगा Y, Y क्या रहाट करें लिए 1 plus A Y X raised to the power X, फिर आपने दोने साइड क्या ले ना log taking log on both side, दोने साइड ये लिखोगे याँ पर log of Y, तो क्या होगा X आपका आगया जाएगा, X time of log of 1 plus A by X, तो ये Y, तो क्या होगा लिमिट? X प्रोच इस तो infinity, X into log of 1 plus A by X, तो ये होगा, अब लिमिट X के अंदर स्प्रिट करके देखोगे, तो X इस इस infinity, infinity, और यहाँ आपको A by infinity तो 0, 0 plus 1, 1, तो log 1 मारे पास क्या होगा, 0, तो ये क्या form बने 0, तो ये जो form बने 0 into infinity form मारे पास बनेगी, अब 0 into infinity form बनेगी, तो इसको infinity by infinity, ये ये पर 0 by 0 form में convert करेंगी, तो एक मिट इसको convert करो, तो ये लिमिट आएगे मारे पास as it is, तो ये क्या होगा मारे पास log of 1 plus A by X और ये divide में क्या होगा 1 by X, ये होगा, अब पूट करेंगे 1 by infinity का होगा 0 और ये क्या होचेगा log 1b क्या मारे पास 0, तो क्या form बनेगे मारे पास ये 0 by 0 form मारे पास ये बनेगी, अब 0 by 0 form बनेगी तो इसको उपर क्या अपलाई करोगा apply LH rule, तो ये तो मारे पास चलेगी दरवाड़ी साइड तो, तो क्या limit? X approaches to infinity, तो सबसे पहले क्या करोगा numerator का, तो लोक का करोगा तो 1 by क्या होगा, 1 by 1 plus A by X, लोक का अब इसका करोगा तो 1 का 0, और इसका करोगा तो A constant, 1 by X, 1 by X 1 by X, अब माइनस के, 1 by X स्फेर, तो क्या जाएगा, into में, minus K by X स्फेर, थीक भी यह होगा, डिवाइन में, डिवाइन में 1 by X, तो इसका क्या होगा, minus K1 by X स्फेर, तो ये minus K1 by X स्फेर, से minus K1 by X स्फेर, cancel होगा हमारे पास, तो क्या पुचा है, आपर limit, X goes to infinity तो क्या होगा इसके इंदर तो क्या होगा माइनस A माइनस B क्या होजएगा मारे पास cancel तो क्या होगा उपर से A divided by 1 plus A by x तो अब इसके अंदर limit substitute करोगे x goes to infinity तो A by infinity क्या होगा मारे पास 0 0 plus 1 क्या होगा मारे पास 1 और यहां से क्या बच्छा A by 1 क्या होगा मारे पास A तो क्या अंस्वर होगा इसका मारे पास A अब यह तो अनस्वर इसका मारे पास statement का लेकिन अब यह लोग भी एक्सरा आमारे पास इसको उदर लेगे जाओ तो क्या पचेगा है हम पर limit x goes to infinity तो क्या पचेगा y और यह क्या हो गया e raise to power a तो यह मारे पास क्या होगा इसका अंस्वर होगा तो क्या अंस्वर होगा इसका मारे पास e raise to power a बिल्कुर simple question है साभी question में एक pattern फोलोगा आप easily इनके क्या कर सकते हो तो जो second question हमारे पास इसके अंदर second question क्या हमारे पास limit x goes to 0 sin of x by x raise to power 1 by x तो यह हमारे पास इसके अंदर जो second question है तो इसके अंदर limit x goes to 0 sin x divided by x raise to power 1 by x तो अब यह चीज़ आपको मैं पहले एक रुबाय कहा था क्या मारे पास जैसे limit x goes to 0 sin x by x यह चीज़ मारे पास किसके इसके उकल टूती है 1 के तो इसके उपर अलग से मारे लिमिट देखूँ तो इस चीज़ मारे पास क्या बनेगी 1 और यह क्या बनेगा 1 over 0 infinity यानी 1 raise to power infinity form यह मारे पास बनेगी तो 1 raise to power infinity form बनेगी तो इसको solve करने लिए सबसे पहले तो आप क्या let करोगे let y let करोगे sin x by x raise to power 1 by x फिर क्या लोग होगे इसके अंदर दोनों साइड लोग लोग ओफ y तो 1 by x होगे मारे पास आगे तो क्या बनेगा मारे पास यह लोग ओफ sin x by x तो यह मारे पास बनेगा तो अब इसके अंदर अगर limit लगा होगे दोनों साइड limit x goes to 0 log of y limit x goes to 0 1 by x into log of sin x by x तो यह होगे तो limit रखो तो सबसे तो करोग 1 over 0 infinity और यह कितना आएगा 1 तो log 1 क्या आएगा मारे पास 0 तो क्या form बनेगा 0 into infinity form यह मारे पास बनेगी अब 0 into infinity form बनेगी तो सबसे पहले तो क्या करोगे इसको 0 by 0 यह infinity by infinity form के अंदर convert करोगे ठीक तो limit x goes to 0 ठीक अभी इसको में उपर अगलियो log sin x by x इसको में उपर अब यह दो ट्रम इसका रसी प्रोकल करके दूसरी के डिवाइड में करना इसका रसी 1 by x है अगर ऐसी प्रोकल करों तो क्या बनगे x है तो दूसरी के डिवाइड में करदो क्या होगा x यह होगा यह मल्टीपलाई में इसको डिवाइड में करदो आप x वो भी चीज़ चल जाएगी तो x को क्या रखो 0 जिरो बही और यह कितना बनेगा 1 log 1 भी क्या 0 तो क्या form बनग से तो स्बस पर लोग का करोंगे तो से लोग का तो बन बाय तो मैं आयगत प्लट जाएगा मारे पास यह और पास क्या होगा x x by sin x ठीक है भी यह होगा फिर क्या करोगे sin x by x का sin x by x का जो आप इसके अंदर करोगे तो वो क्या होगा sin x by x का तो u by v से करोगे तो u by v से करोगे निच्चे वड़ा function का x का क्या होगा square x को रखलो as it is और sin का क्या होगा मार पास cos x minus का निशान अब कि वार x का करोगे 1 और sin को रखलो as it is sin x तो यह मार पास होगा अब निच्चे क्या मार पास x x का कितना होगा मार पास 1 होगा तो x का मार पास होगा 1 तो यह बच्या अब यह बच्या तो दो प्रेक्टने दो नग उपर अला अगल एकसे लिमिंट निकालो इसका तो अनस्वर कितना है अगर इसके उपर मार पास लिमिंट लगा पहले अनस्वर आएगा आपका बन अब यह आपके पास बच्या तो यह कितना बना बन into में यह अब यहाँ पर x को 0 रख देूं तो 0 into 1 0 और यह भी 0 अब यह मारे पास अगर 0 बन गया तो यह आँसे 0 by 0 फोर्म आपके पास बन गई क्या बन गई 0 by 0 तो इसको तो आप यहाँसे वन इस स्टेटमेंट को तो टाई दो तो क्या पास यह मारे पास limit x approaches to 0 अगर इन दोनों को मैं अलग लग कर दियूं तो यहाँसे 1 x x cancel cos x by x minus sin x by x square 1 x को मैं इसके निचे यूज कर दियूं 1 x को इसके निचे यूज कर दियूं sin x by x कितना पनेगा मारे पास 1 तो क्या बचे यहाँपर 1 by x क्या बचे कि 1 by x अब मैं अगर इसका lc म ले ले लिऊँ तो limit x goes to 0 cos x minus 1 by x यहाँगा statement अब रखो cos 0 1 1 minus 1 0 और 0 तो 0 by 0 from फिर बन कि मारे पास अगर 0 by 0 from है तो इसको दोबारा से lh rule अपलाई करोगे तो क्या होगा limit x goes to 0 cos x का कितना होगा मारे पास minus k sin x और x का कितना होगा हमारे पास 1 तो यह हो गया तो अब रखो sin 0 0 तो 0 by 1 तो क्या होगा यह 0 तो यह नसुर कितना हमारे पास 0 तो यह जो इस statement का नसुर क्या होगा हमारे पास 0 तो लेकिन अमा तो इसकी value ची यह y की तो इस लोग को इदर लेका होगा तो इनको आप करके देखो अगर कोई प्रोब्लम आए तो वो आप में बता सकते हो